Hi friends, myself Dr.Shashi Boricha आपका मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको एक homeopathic medicine एक्सप्लेन करूँगी जिसका नाम है cocculus इंडिका। मैं आपको बताऊँगी कि इसका स्फेयर ऑफ एक्शन क्या है, क्लिनिकली आप कौन-कौन सी कंडीशन में इस मेडिसिन को यूज़ कर सकते हैं और कौन से डोज में आपको इस मेडिसिन को यूज़ करना चाहिए। लेकिन उससे पहले आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियोस नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले cocculus इंडिका एक प्लांट किंगडम की मेडिसिन है और इसका स्फेयर ऑफ एक्शन है हेड, लिम्स, स्टमक और बोन से रिलेटेड कंप्लेंट्स के लिए इस मेडिसिन को यूज़ किया जाता है। Cocculus इंडिका मेडिसिन एपिलेप्सी को क्योर करने के लिए यूज़ की जाती है। एपिलेप्सी का मतलब है कि अगर किसी पर्सन को मिर्गी के दौरे आने लग जाते हैं, उनके जो मसल्स है वो टाइट होने लग जाते हैं, उनके जो दांत है वो बंद होने लग जाते हैं, इस टाइप के अगर किसी पर्सन को दौरे आ रहे हैं, कोई साइकोलॉजिकल ट्रॉमा या फिर कोई ब्रेन में प्रॉब्लम होने की वजह से अगर किसी पर्सन को इस टाइप के दौरे आते हैं तो उसके लिए इस मेडिसिन को यूज़ किया जा सकता है। Cocculus इंडिका मेडिसिन बच्चों के लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल मेडिसिन है। अगर किसी बच्चे को कोई इन्फेक्शन हो चुका है, उन्हें सर में कोई इन्फेक्शन हो रहा है, खून में अगर इन्फेक्शन ज़्यादा हो जाता है तो बच्चों को भी कई बार कन्वल्जन आने लग जाते हैं, फिट्स आने लग जाते हैं। तो बच्चों को अगर किसी भी तरीके के दौरे पड़ते हैं, कोई मिर्गी का दौरा आता है, तो उस कंडीशन में आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। Cocculus इंडिका मेडिसिन वर्टाइगो और हेडेक जैसी कंप्लेन के लिए भी यूज़ किया जाता है। अगर किसी पर्सन को बहुत ज़्यादा चक्कर आते हैं, सर में दर्द होने लग जाता है, उन्हें ऐसा लगता है कि सब कुछ हिल रहा है, सब कुछ घूम रहा है, इस टाइप के अगर उन्हें चक्कर आ रहे हैं, फीलिंग आ रही है, सेंसेशन आते हैं, हेड में उन्हें हैवीनेस होता है, वॉमिटिंग जैसा फील होने लग जाता है, नौजिया होता है, तो इस टाइप की कंप्लेंट्स के लिए भी आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। Cocculus indica medicine motion sickness या फिर ट्रैवल सिकनेस जैसी कंप्लेन के लिए यूज़ किया जाता है। मोशन सिकनेस का मतलब है कि अगर कोई भी पर्सन कहीं पे भी ट्रैवल करता है, किसी भी मोड से ट्रैवल कर रहा है, जैसे कि बस से ट्रैवलिंग कर रहा है या फिर ट्रेन से ट्रैवल कर रहा है, या फिर अगर कोई पर्सन फ्लाइट से ट्रैवल करता है, तो उन्हें कई सारे अनप्लेजेंट फीलिंग आ सकती है, सेंसेशन आ सकते हैं, जैसे कि पर्सन को हेडेक हो सकता है, चक्कर आ सकते हैं, उन्हें वॉमिटिंग जैसी कंप्लेन हो सकती है, ऐसे पर्सन को नौजिया हो सकता है, पेट में दर्द हो सकता है। तो ऐसी कंप्लेंट्स को ही हम लोग मोशन सिकनेस कहते हैं और इन सब सिम्टम्स के लिए आप cocculus इंडिका मेडिसिन को यूज़ कर सकते हैं। Cocculus इंडिका मेडिसिन को पेन के लिए भी यूज़ किया जाता है। अगर आपके हाथ और पैरों में बहुत ज़्यादा दर्द होता है, मस्कुलर पेन रहता है, ट्रैवलिंग के टाइम में दर्द होता है, तो ऐसे लोग इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं।
Cocculus indica medicine paralysis जैसी कंप्लेन के लिए भी काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल मेडिसिन है। अगर किसी पर्सन को पैरालिसिस हो चुका है, स्पेशली उन्हें वन साइडेड पैरालिसिस हो चुका है, हाफ फेस पैरालाइज हुआ है या फिर एक पैर या फिर एक हाथ पैरालाइज हुए हैं, तो ऐसी कंडीशन के लिए आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। पैरालिसिस में पर्सन को नमनेस फील हो सकता है, उन्हें ट्रेमलिंग फील हो सकती है, तो इन सारे सिम्टम्स के लिए आप cocculus इंडिका मेडिसिन को यूज़ कर सकते हैं। Cocculus indica medicine muscular problems के लिए यूज़ की जाती है। अगर किसी पर्सन को वॉकिंग के टाइम में बहुत ज़्यादा बोन से आवाज़ आती है, क्रैकिंग साउंड आता है, तो ऐसी कंप्लेंट्स के लिए cocculus इंडिका मेडिसिन को यूज़ किया जाता है। पर्सन को कभी भी कोई मस्कुलर पेन हो रहा है, हड्डियों में दर्द हो रहा है या फिर उन्हें मस्कुलर स्ट्रेनिंग या फिर स्प्रेनिंग हो रही है, तो उसको कंट्रोल करने के लिए इस मेडिसिन को यूज़ किया जाता है। Cocculus इंडिका मेडिसिन को वॉमिटिंग के लिए भी यूज़ किया जाता है। अगर किसी फीमेल को मॉर्निंग सिकनेस की कंप्लेन है, मॉर्निंग सिकनेस का मतलब होता है कि प्रेगनेंसी का जो फर्स्ट ट्राइमेस्टर है, फर्स्ट थ्री मंथ्स जो होते हैं, अगर फीमेल को उस टाइम बहुत ज़्यादा वॉमिटिंग, नोजिया फील होता है, उन्हें डाइजेशन से रिलेटेड कोई कंप्लेन हो रही है, इमोशनल या फिजिकल चेंजेस हो रहे हैं बॉडी में, तो उसके वजह से उन्हें अनप्लेजेंट फीलिंग आने लग जाती है, तो उसी कंडीशन को हम लोग मॉर्निंग सिकनेस कहते हैं। अगर किसी फीमेल को बहुत ज़्यादा नोजिया वॉमिटिंग जैसा होता है तो वो cocculus इंडिका मेडिसिन को यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा कई सारे केसेस में ऐसा देखा जाता है कि फ़ीमेल को खाने की स्मेल से या फिर खाने को देख के वॉमिटिंग होने लग जाती है, तो इन सारे सिम्टम्स के लिए आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। Cocculus इंडिका मेडिसिन मेंसेस से रिलेटेड कंप्लेंट्स के लिए भी यूज़ की जाती है। अगर किसी फीमेल को हैवी और पेनफुल पीरियड्स की कंप्लेन है, उन्हें बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग होती है, साथ ही साथ बहुत ज़्यादा पेन होता है, तो ऐसी फीमेल इस मेडिसिन का यूज़ कर सकती है। Cocculus इंडिका मेडिसिन आप थर्टी पोटेंसी में यूज़ कर सकते हैं। अगर आप इस मेडिसिन को थर्टी डोज में यूज़ करते हैं तो आपको फोर फोर ड्रॉप दिन में दो बार डायरेक्ट अपने टंग के ऊपर इस मेडिसिन को यूज़ करना होगा। सो फ्रेंड्स, ये था cocculus इंडिका मेडिसिन। मैंने आपको बताया कि इसका स्फीयर ऑफ एक्शन क्या है और क्लिनिकली आप कौन-कौन सी कंडीशन में इस मेडिसिन को यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आप किसी भी कंडीशन के लिए मुझसे कंसल्ट करना चाहते हैं तो आप मुझे मेरे व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई करूँगी। तो अगर आपको मेरा वीडियो यूज़फुल और इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो आप प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you.